नमस्ते भारत, मैं हूँ राम प्रकाश गौतम और स्क्रीन पे आप देखिए एक अच्छी खबर है कि जो टैक्स पेयर्स हैं और अगर उनका छः महीने का रिटर्न पेंडिंग पड़ा हुआ है, छः रिटर्न्स यानी रिटर्न बोले तो G S T R three B pending पड़ा हुआ है या अभी तक रिटर्न तो भर दिए लेकिन उनका जो जीएसटी नंबर है वो सस्पेंड पड़ा हुआ है जीएसटी रजिस्ट्रेशन, तो उसके लिए एक अच्छा मौका दिया गया है। क्या है समझते हैं। इन्होंने कहा कि now tax payer can initiate drop proceeding for suspension of registration at the GST portal and revoke the suspension of registration. Tax payer अब खुद से एक टैब आया इस पे इनिशिएट ड्रॉप प्रोसीडिंग और उस वहाँ पे जाकर के वो चलाने के बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन सस्पेंड किया गया है उसको आप revoke खुद से कर सकते हैं। लेकिन अब आपको यहाँ पे एक चीज ध्यान रखना है, मैं एक बार और इस जो सेंटेंस है उसको पढ़ रहा हूं, ध्यान से समझिएगा। Now tax payer can initiate drop proceeding for suspension of registration at the GST portal. Portal देखिए, जब आपका जीएसटी रजिस्ट्रेशन कैंसिल होता है तो आपके पास शो कॉज नोटिस आएगा। उसके बारे में समझने के लिए इन्होंने चार टॉपिक दिया है, चार पॉइंट दिया है, एक बार समझिए यहाँ से। This functionality is for tax payers who file their pending returns after the receipt of show cause notice issued by the GST system. एक वर्ड यहाँ पे देखिए, यहाँ पे GST portal पे जाकर के आप रिवोकेशन कर सकते हैं और यहाँ पे देखिए क्या हुआ कि यह फंक्शनलिटी जो है उन टैक्स पेयर्स के लिए है जो अपना पेंडिंग रिटर्न फाइल कर चुके हैं, लेकिन कब फाइल किए? जब वो show cause notice S C N उन्हें इशूड हो चुका था, लेकिन किसके द्वारा हुआ था? जीएसटी सिस्टम के द्वारा। जीएसटी सिस्टम के द्वारा उन्हें शो कॉज नोटिस मिल गया था। तो देखिए, जब कोई जीएसटी रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो रहा है आपका, तो उसका दो रीजन होता है, या तो पोर्टल आपको सस्पेंड कर दिया आपके रजिस्ट्रेशन को और एससीएन इशू कर दिया, एक आपके रेंज के या आपके डिवीजन के जो ऑफिसर्स हैं उन्होंने अगर किया है आपके रजिस्ट्रेशन कैंसिल, तो दो केस यहाँ बनता है। तो अगर आपका सिस्टम के थ्रू जीएसटी रजिस्ट्रेशन ये कैंसिल हुआ है कि आपने छह रिटर्न नहीं फाइल किया या कर दिया लेकिन शो कॉज नोटिस इशू होने के बाद, और वो revoke नहीं हुआ ऑटोमेटिक, तो उनके लिए ये फैसिलिटी है। बट याद रखना है कि जो जीएसटी रजिस्ट्रेशन कैंसिल होता है उसका जो reg17 फॉर्म है नोटिस का एससीएन का, तो वो दो तरह से इशू होता है, एक या तो पोर्टल के थ्रू या ऑफिसर के थ्रू। तो ये काम कहाँ करेगा, मैं अभी बताया था कि पोर्टल पे करेगा, ना कि किसी ऑफिसर के करने पे। उसके बाद नेक्स्ट इन्होंने कहा कि बिफोर दिस फंक्शनलिटी, इस फंक्शनलिटी के पहले taxpayers who file their pending returns but not responded to the SCN, their registration remained suspended despite filing their returns. देखिए एक क्या हुआ कि टैक्स पेयर ने अपना पेंडिंग रिटर्न फाइल तो कर दिया, बट सो कॉज नोटिस आया था, एससीएन आया, उसका रिस्पॉन्ड नहीं किया, तो उस केस में अब वो कर सकते हैं अपना। नेक्स्ट है now such tax payers have been given the facility to initiate drop proceeding on their own once the pending returns are filed. अब ऐसे टैक्स पेयर्स के लिए ये फैसिलिटी दी जा रही है जो इनिशिएट ड्रॉप प्रोसीडिंग करेंगे खुद से अपने पोर्टल पे जा करके, या पेंडिंग रिटर्न को फाइल करते हैं, फाइल करके ये करते हैं तो उनका एक्टिव कर दिया जाएगा। So if taxpayers have filed all pending returns and their registration status is still suspended, कहता है इसलिए अगर टैक्स पेयर ने अपना सारा पेंडिंग रिटर्न फाइल कर दिया है, उसके बाद भी अभी भी उसका स्टेटस जो है जीएसटीएन का, जीएसटीआर नम, जीएसटी नंबर का, वो सस्पेंडेड शो कर रहा है, मतलब अभी भी सस्पेंड दिख रहा है, तो then tax payers can revoke the suspension with a single click by initiating drop proceeding. तो उस केस में tax payer initiating drop proceeding यहाँ पे एक बटन है, उसे पुट करेगा, उसे प्रेस करेगा, वहाँ से क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिक revoke कर दिया जाएगा। अब इसको दोस्त देखना है कि किया कैसे जाएगा, वो आपको जा करके देखना पड़ेगा कहाँ पर आपको, तो वो करने के लिए आप अपने पोर्टल को लॉगिन करिएगा और लॉगिन करने के बाद आप सर्विस में जाइए, सर्विस में जाकर के यूजर सर्विस में जाइए और वहाँ पे देखिए व्यू नोटिस एंड ऑर्डर, और व्यू नोटिसेस एंड ऑर्डर में जाकर के आपको दिख जाएगा इस टाइप का आपका विंडो दिखेगा। अब यहाँ पे जो विंडो दिखेगा, यहाँ पे देखिए एक चीज बहुत क्लियर लिख दिया है। वो क्लियर क्या लिखा है, अगर मैं इसको पढ़ूं, यहाँ पे देखिए ये लिखा हुआ है इन्होंने, यहाँ पे यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि S C N show cause notice reference दिया है, has been issued to the GSTN number. तो जिस जीएसटी पार्टी को दिया है वो नाम दिया है। Since you have not filed all returns, once the due returns are filed, proceedings will be dropped for cancellation of the GSTN within 15 minutes. कहता है कि अगर आपने GST RETURN FILE नहीं किया और ये शो कॉज नोटिस आपको दिया गया, तो आप क्या करिए कि अपना एक बार अपना प्रोसेस कर लीजिए, जीएसटी नंबर फाइल कर, सॉरी GST RETURN FILE कर लीजिए। और अगर आप जो ही फाइल कर लेते हैं तो विद इन 15 मिनट्स में आपका रिटर्न का जो, अ, फाइल करने के बाद 15 मिनट के अंदर, ये देखिए 15 मिनट का रहा है तो हम मान लेते हैं 15 मिनट, लेकिन कोई वैसा तो है नहीं, अपना इंडिया है कि 15 मिनट कहा तो 15 मिनट में हो जाना है। तो 15 मिनट के अंदर आपका रिवोकेशन होगा, आपका जीएसटी नंबर एक्टिव हो जाएगा। बाय द वे, अगर आपका 15 मिनट में भी GST रजिस्ट्रेशन नंबर revoke नहीं होता है, यानी कि एक्टिव शो नहीं करता है, तो आप यहाँ पे जो पोर्टल पे ये जो बटन दिया गया है इस पे जाकर के यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इनिशिएटिंग Drop Proceeding, यहाँ पे जो है इनिशिएट Drop Proceeding वाला जो ये बटन, यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो ये फिर आपका ऑटोमेटिक revoke हो जाएगा। तो दोस्तों ये इम्पोर्टेंट वीडियो है उन लोगों के लिए, और जहाँ तक इवन मुझे लगता है तो ऐसे कोई लोग नहीं होंगे, लेकिन अगर ऐसे कोई हैं तो बड़ी मुश्किल है। चलिए इस वीडियो को हम ख़त्म करते हैं। और एक चीज़ बताऊं, ज़िंदगी में ना हम लोग ऐसे, इस वीडियो को मैं यहाँ क्लोज कर दिया, बट एक थोड़ा सा आपको एक मैसेज देना चाह रहा था। हम लोग क्या करते हैं, जैसे अगर मेरा कोई वीडियो देखे होंगे फेस टू फेस वाले में, तो मैं अपने ही हैंड में एक देखिए रेड कलर का ब्रासलेट पहन रखा हूँ धागे का, ब्लैक कलर का, फिर बहुत सारे रक्षा सूत्र हैं, एक कड़ा है महाकाल का, अंगुलियों में अंगूठी है। जानते हैं ये सब क्या होता है? ये क्या होता है कि हम लोग सब चीज पे विश्वास करते हैं, सब चीज पे फेथ करते हैं, धागे पे फेथ कर रहे हैं, अंगूठियों पे फेथ कर रहे हैं, आप पर फेथ कर रहे हैं।
समय पे फेथ कर रहे हैं, भगवान पे फेथ कर रहे हैं, लेकिन हम अपने आप पे, खुद पे विश्वास नहीं करते। हमें फेथ था कि अगर हम रिटर्न नहीं भरेंगे तो जीएसटी डिपार्टमेंट हमें माफ करेगा। मैं देखता हूँ, देखिए बेसिकली मैं गांव का आदमी हूँ, गांव से बिलोंग करता हूँ, भले अब शहर में हूँ, सिटी में हूँ, बट मैं देखता क्या था कि इलेक्ट्रिसिटी बिल्स जो होते थे लोग पाँच पाँच दस दस साल नहीं भरते थे, पढ़े पढ़े एडुकेटेड लोग, टीचर्स कई, और जब उनका पच्चीस हजार, तीस हजार, पचास हजार का बिल हो जाता था तो वो इस वेट में रहते थे, होप होती थी उनकी कि जो गवर्नमेंट है वो माफ कर देगी। और होता था दस साल, पंद्रह साल, बीस साल के बाद आपका जो पच्चीस हजार, तीस हजार, पचास हजार था तो वो एक पीरियड दिया जाता था कि आप पाँच तारीख तक, दस तारीख तक एक अंदाजा कि अगर जिसका पचास हजार है वो दस हजार आके जमा कर दे तो चालीस हजार माफ हो जाएगा। तो लोगों को ना उम्मीद होती थी, मतलब पूरे दुनिया में उसको विश्वास है, गवर्नमेंट पे विश्वास है, लेकिन खुद पे उसे विश्वास नहीं है बंदा को कि मैं रिटर्न फाइल कर लूं। रिटर्न अगर फाइल कर लोगे तो कई बार ये अंगूठी पहनने से भी, ये लाल धागा बांधने से भी, ये काला धागा बांधने से भी, ये महाकाल का वो कड़ा पहनने से भी चीजें नहीं होती है, मतलब सरकार माफ नहीं करेगी। लेकिन जब आप खुद से करोगे तो आपको इतना सोचने की जरूरत नहीं होगी और वीडियो देखने की जरूरत नहीं होगी। तो मेरा मानना है कि ईश्वर में आस्था रखिए, गॉड में आस्था जरूर रखिए। देखिए स्पिरिचुअल बनिए, रिलीजियस कभी मत बनिएगा, आध्यात्मिक बनिए, धार्मिक मत बनिए, मेरा ये कहना है। तो कोशिश करिए कि इन सब में विश्वास के साथ साथ जरूर विश्वास करिए। मैं भी करता हूँ, मैं खुद पहन रखा, मैं अभी आपको बोला हूँ, कई वीडियोज में आप देखे भी होंगे। तो इनमें अगर आस्था है, आस्था रखिए इन चीजों में भी, काले धागे में, लाल धागे में, लेकिन विश्वास अपने आप में रखिए, अपने वर्क में रखिए, अपने काम में रखिए, तो सफलता आपको ज्यादा अच्छा मिलेगा। और आपके इच्छा है, आपकी इच्छा है अंगूठी, मेरी इच्छा है अंगूठी पहनने की, मैं पहनता हूँ, मानता हूँ, तो ये आप पे डिपेंड करता है। बट मैं अगेन कहूंगा कि फेथ अपने पे रखिए, और जो लोग फेथ अपने पे रखे होंगे उनको जीएसटी रिटर्न में आज इस ट्वीट का इंतजार नहीं करना पड़ा होगा। तो चलिए इस वीडियो खत्म करते हैं। Thank you, bye bye.